हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel cook with Bala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जो आपके लिए recipe लेकर आई हूँ वो बहुत ही healthy nasta है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बेसन का बना हुआ है, यानी ये पेट के लिए और सेहत के लिए दोनों के लिए अच्छा है। तो एक बार आप लोग ज़रूर इसे बनाने का ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये recipe आपको कैसी लगी और लाइक एंड सब्सक्राइब तो कर ही दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक लौकी लिया है, जिसे दूधी भी बोलते हैं। आधा दूधी है, तो इसे छीलकर धोकर और इसे कद्दूकस कर लेंगे। और एक गाजर को भी छीलकर अच्छी से अच्छा से धोकर इसे भी कद्दूकस कर लेंगे। अब एक बर्तन लेंगे, उसमें अढ़ाई कटोरी इसमें बेसन डालेंगे, दो दो कटोरी और आधा कटोरी बेसन। अब इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची इसमें डालेंगे और नमक स्वादानुसार। और आधा से भी कम इसमें गरम मसाला डालेंगे। और जो कद्दूकस करके रखे थे कद्दू और गाजर, थोड़ा सा गाजर को छोड़ देंगे, सब नहीं डालेंगे इसमें। और इसमें थोड़ा सा डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कद्दू में पानी छोड़ता है, इसलिए पानी इसमें अलग से डालने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसी में वो हो जाएगा जितना बेसन है और कद्दू है, इसलिए ऊपर से पानी डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। और यदि ये थोड़ा सा आपको गीला लगे तो थोड़ा सा और बेसन डाल लीजिएगा। अब एक बर्तन में तेल लगाकर और इसे मुठिया बनाकर ऐसे इस तरह से लंबा लंबा गोल गोल करके और इस पर रखते जाएंगे। इसे आप गोल शेप में भी रख सकते हैं, लंबा में भी रख सकते हैं, लेकिन इस तरह लंबा शेप में रखने से कटिंग करने में ठीक रहता है। इस तरह से मुठिया बना बना कर रख लीजिए। इसी तरह सभी को बना लेंगे और एक कढ़ाई में गरम पानी करेंगे और इसमें रख के इसे ढक देंगे। इसे पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करना है। ये देखिए पंद्रह मिनट हो गया है, इसे निकाल लेंगे।
अब एक कढ़ाई में सरसों तेल डालेंगे, इसमें एक चम्मच राई डालेंगे और इसमें दो हरी मिर्च को बारीक काट कर डाल देंगे और थोड़े से इसमें करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसलिए करी पत्ता ज़रूर डालिएगा। अब जब सरसों तड़कने लगेगा तो इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज डालकर इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। अब वो जो आधा गाजर रखे थे वो इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से चला लेंगे। अब गाजर चाहे तो बारीक काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से घिस के डालने में ज़्यादा अच्छा रहता है। अब ये देखिए ठंडा हो गया है। अब इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे इस तरह से, पतला पतला काट कर इसे रख लेंगे। इस तरह से पतला पतला सभी को काट लिए हैं और इस इधर प्याज भी फ्राई हो गया है। अब इसे इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप इसमें चाहे तो उजला तिल भी डाल सकते हैं। ये देखिए अब थोड़ा देर इसे तीन मिनट तक प्याज के साथ फ्राई करेंगे। अब इसमें आधा नींबू निचोड़ देंगे तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें ढेर सारा धनिया पत्ता डाल देंगे और गैस का फ्लेम को ऑफ कर देंगे। बनकर तैयार हो गया आपका गर्मा गर्म नाश्ता। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर गर्मा गर्म सर्व कीजिए और इसे एंजॉय कीजिए। ये healthy होने के साथ साथ tasty भी है। अब प्लेट में निकालने के बाद इसमें चाहे तो आप ऊपर से सॉस डाल दीजिए और सेव डाल दीजिए और इसे सजा दीजिए। तो चट टमाटर सॉस और सेव डालने से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो चलिए आप लोग एंजॉय कीजिए गर्मा गर्म और मैं चली इसे टेस्ट करने कि कैसा बना है। तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए recipe के साथ।